अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज हम नया लेस का डिज़ाइन बना रहे हैं पर्ल कॉटन पर्ल के साथ। ये वाला कॉटन का थ्रेड है, बहुत ही खूबसूरत लुक देता है और बहुत ही फाइन क्वालिटी का है। इसके लिए हम आज के डिज़ाइन के लिए हम कुछ इस तरह से पर्ल्स भी ऐड करेंगे, जो कि छोटे साइज़ के, बहुत ही छोटे साइज़ के बारीक वाले हमारे पास ये पर्ल्स हैं। और आप चाहें तो साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हैं और चाहें तो आप क्रिस्टल के मोती भी ऐड कर सकते हैं, कुछ भी तरह के आप बीड्स ऐड कर सकते हैं। और बीड्स को मैं ऐड करने के लिए ये बारह नंबर की बारीक वाली हुक यूज़ करूँगी, जिसमें मैं इसको आसानी से इंसर्ट कर सकूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का डिज़ाइन, जो कि बहुत ही खूबसूरत बनने वाला है। सबसे पहले हम अपने थ्रेड पे एज़ यूजुअल स्लिप नॉट ले लेंगे, जो कि बहुत ही आसान है, जो कि और बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। इसके बगैर हम अपना डिज़ाइन स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। तो चलिए स्लिप नॉट लेते हैं और साथ ही जिन लोगों ने अभी अभी ट्यून किया है, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कमेंट और शेयर भी किया कीजिए। Thank you. कुछ इस तरह से मैंने स्लिप नॉट ले लिया है, बारीक वाला थ्रेड है तो मैं 1.0 पॉइंट ज़ीरो एम एम की हुक यूज़ करूँगी। सबसे पहले हमें क्या करना है, सिंगल क्रोशे कर देना है अपने फैब्रिक पे इसको एज़ यूजुअल जहाँ पे भी आपने बनाना है। साथ ही हमने टू चेन ले लेनी है। टू चेन हमारे पास डबल क्रोशे की काउंटिंग देती है। Two chain plus one time chain बनाना है, जो कि हमारे डिज़ाइन की रिक्वायरमेंट है। और एक डबल क्रोशे बनाना है मैक्सिमम वन चेन के गैप के ऊपर, या टू चेन के गैप के ऊपर भी बना सकते हैं। यानी कि आप बनाने के बाद देखेंगे कि हमारे डिज़ाइन में खिंचाव तो नहीं आ रहा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, वन चेन फिर से ले लेंगे और डबल क्रोशे बनाएंगे सेम डिस्टेंस पे। कुछ इस तरह से हमने फोर टाइम गैप्स बनाने हैं। ये फर्स्ट वाला गैप हमारा ऐसे ही बनेगा क्योंकि हम ये लास्ट वाले स्टिच को जब इसके साथ अटैच करेंगे तो ये सेट हो जाएगा। वन चेन लेना है, फिर से हमने डबल क्रोशे का बल ले लेना है और डबल क्रोशे बनाना है। वन चेन और फिर से डबल क्रोशे, सेम डिस्टेंस पे हमने डबल क्रोशे बनाना है। और ये फोर गैप्स हमें चाहिए इस तरह से, one two three one two three and four, ये फोर हो गया हमारे पास। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो फिफ्थ वाला गैप बनाएंगे उसके सेंटर में हम मोती ऐड करेंगे। यहाँ पे हम वन चेन की बजाय एक मोती ऐड कर लेंगे तो वो हमारे पास वन चेन की काउंटिंग देगा। इसको कुछ इस तरह से हमने इंसर्ट करना है और थ्रेड के साथ इसको अटैच करना है और इसको हम लॉक करेंगे। हम यहाँ पे चेन बना लेंगे तो वो हमारे पास वन चेन की रिक्वायर्ड पूरी हो जाएगी, कुछ इस तरह से। साथ ही डबल क्रोशे का बल ले लेना है और सेम डिस्टेंस पे इसको डबल क्रोशे बनाते हुए कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा। ये हमारा सेंटर पार्ट है और इसके एज पे हम ये जो लास्ट वाला डबल क्रोशे बनाया है फिफ्थ सिक्स वाला, इसके साथ ही हम इसके पास फाइव टाइम चेन बनाएँगे। Two three four and five. और बैक पे जाते हुए ये जो हमारा पीछे वाला सेकंड लास्ट जो हमारा पार्ट है, या फिर यहाँ से देख रहे हैं आप, यहाँ पे हम अटैच करेंगे सिंगल क्रोशे की हेल्प से। सिंगल क्रोशे कर देंगे फाइव चेन को इसमें। और क्या करेंगे, थ्री चेन लेते हुए वापस फ्रंट पे चले जाएँगे। और इस सिंगल इस फाइव चेन के क्रॉस में हमने फाइव पेटल्स या फाइव थ्री चेन के साथ पिकॉट्स बनाने हैं, जो कि हमें पेटल्स की लुक देते हैं। वन, फिर से थ्री चेन, सिंगल crochet किया, one two three chain, single crochet, one two three, single crochet, one two three four हो गया। और ये हमारा लास्ट फाइव वाला पेटल बनेगा, वन टू एंड थ्री। जब हम फाइव टाइम ये पूरा कर लेंगे तो हम ये वाला जो डबल क्रोशे है लास्ट वाला, इसके क्रॉस में एक बार सिंगल क्रोशे करेंगे कुछ इस तरह, और फिर हम अपने फ्लावर को सेट करेंगे और सेंटर में हमारा ये पर्ल नज़र आएगा। कुछ इस तरह से ये हमारे पास फ्लावर बनेगा। साथ ही हम क्या करेंगे, इसको इसके साथ अटैच कर दिया सिंगल क्रोशे से, तो वन चेन ले लेंगे और डबल क्रोशे बना लेंगे सेम डिस्टेंस पे। फिर से हमें फोर गैप्स बनाने हैं। मैं फोर गैप्स का डिस्टेंस रख रही हूँ, आप थ्री का भी बना सकते हैं और आप ये वाला फ्लावर बिल्कुल साथ साथ नेक्स्ट वाले गैप में भी बना सकते हैं। One chain plus double crochet, one chain plus double crochet, फिर से one chain plus double crochet और एक बार फिर से हम बनाएंगे one chain plus double crochet. और नेक्स्ट जो हम फिफ्थ वाला बनाएंगे उसमें हम अपना पर्ल ऐड करेंगे। इसमें हम आप पर्ल ऐड कर लें, आप मोती क्रिस्टल के यूज़ कर लें, जो भी आपको यूज़ करना आसान है या जो भी आपके पास अवेलेबल है आपके फैब्रिक के कलर के साथ मैच है तो आप वो चीज़ यूज़ कर सकते हैं। इसको हम लॉक कर लेंगे चेन के साथ और फिर से डबल क्रोशे का बल लेते हुए सेम डिस्टेंस पे हम डबल क्रोशे बना देंगे कुछ इस तरह से। और जब ये हम डबल क्रोशे ये वाला बनाएंगे, इसके एज पे हम फाइव चेन बनाएंगे और इस फाइव चेन को हम बैक साइड से जाते हुए पीछे वाले स्पेस में हम अटैच करेंगे सिंगल क्रोशे की हेल्प से।
फिर से हम थ्री चेन बनाएंगे और फ्रंट पे वापस आ जाएंगे। फ्रंट पे हम आके इस फाइव चेन के गैप के क्रॉस में इस तरह से हमें फाइव टाइम पेटल्स बनानी है। ये हो गया हमारे पास थ्री चेन, इसको हम सिंगल क्रोशे कर देंगे। वन टू थ्री चेन, फिर से इसी के क्रॉस में एक बार सिंगल क्रोशे कर देंगे। वन टू थ्री चेन, फिर से हम इसको क्रॉस में सिंगल क्रोशे कर देंगे। One two three, four time हो गया और ये हमारा लास्ट फाइव पेटल। और जब हम फिनिश कर लेंगे सारा काम तो ये जो हमारा डबल क्रोशे है, इस डबल क्रोशे के क्रॉस में एक बार सिंगल क्रोशे करते हुए वन चेन लेंगे और फिर से हम सेम गैप के साथ फोर टाइम डिस्टेंस बनाएंगे double crochet plus one chain के साथ। और हम इनको एक दफ़ा सेट करके देख लेते हैं कुछ इस तरह से। ये हमारे फ्लावर्स बहुत प्यारे बनते हैं। मैं आपको थोड़ी सी लेंथ बना के शो कर देती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी सी लेंथ कंप्लीट की है और आप इसके डिस्टेंस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। आप इन फ्लावर्स को बिल्कुल साथ साथ भी बना सकते हैं इसको, या फिर वन टाइम ये जो गैप है इसको वन गैप को रख सकते हैं, या फिर फोर बनाना चाहते हैं फोर बना सकते हैं, सिक्स बनाना चाहते हैं सिक्स बना सकते हैं। और बनने के बाद आप देखिए बहुत ही खूबसूरत नज़र आता है हमारा ये आज का डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को आप अपनी बच्चियों के फ्रॉक्स पे बनाएं, दुपट्टे के पल्लू पे बनाएं और इंजॉय करें। अपने ड्रेसेस को, अपने ड्रेसेस को न्यू लुक दें और अपने गले के बॉर्डर पे भी बना सकते हैं आप और टेबल कवर के बॉर्डर पे भी बना सकते हैं। I hope कि आज का डिज़ाइन आपको पसंद आया है और समझ भी आया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी नए डिज़ाइन के साथ। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।